फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो देखिए आज की वीडियो में फार्मासिस्ट की वैकेंसी है, बम्पर वैकेंसी आप लोग बोल सकते हैं। 554 लगभग पोस्ट है फार्मासिस्ट का भी हम देखते हैं इसमें। ओके, और ये जो है वैकेंसी आपकी कहाँ पर है, एमपी में, मध्य प्रदेश में जो है फार्मासिस्ट की वैकेंसी है। ओके, तो इसके बारे में देखिए यहाँ पर लिखा मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल भोपाल। ओके, तो यहाँ पर ये है फार्मासिस्ट की वैकेंसी है और ये जो वेबसाइट दी हुई है, ठीक है, ये जो नोटिफिकेशन है वेबसाइट से भी आप देख लेना, अदरवाइज मैंने telegram चैनल पे पीडीएफ को डाल दिया है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। और जो telegram चैनल का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाता है। ओके, तो देखिए, और सबसे अच्छी बात पता है इस वैकेंसी की, देखिए बम्पर वैकेंसी है, काफ़ी अच्छी संख्या में वैकेंसी है, ये तो है ही अच्छी बात। दूसरी यहाँ इस इसमें एक अच्छी बात और क्या है, जो एग्ज़ाम की डेट होती है ना, ये भी ये एमपी में जो भी एग्ज़ाम होते हैं ना, इनके साथ में ना एग्ज़ाम डेट भी दे देते हैं, तो इसकी ना एग्ज़ाम डेट भी आपको दी हुई है। ओके, तो ये सबसे अच्छी बात है। देखिए इसमें सत्रह छः सत्रह जो है जून को ये एग्ज़ाम की डेट दी हुई है। ठीक है, तो देखिए एक बार देख लेते हैं इसमें। देखिए ये ग्रुप फाइव के अंतर्गत जो है staff nurse, A N M, different different ये है हमारी, तो हम तो क्या देखते हैं, फार्मासिस्ट का देखते हैं। ओके, तो इसमें देखिए आवेदन पत्र भरने की प्रारंभिक तिथि, जो ऑनलाइन जो एप्लीकेशन फॉर्म है जो फिलअप होने स्टार्ट होंगे वो होंगे पंद्रह मार्च से आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे। और जो लास्ट डेट है वो आ जाएगी कौन सी, twenty ninth of March. Okay, तो पंद्रह जैसे भी आपके ये ऑनलाइन होते हैं एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप होने स्टार्ट होते हैं, तो आप इसको एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करके इसकी जल्दी से आपने प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी है। ओके, काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये। ओके, और बाकी इसमें लिखा क्या हुआ है, आवेदन पत्र में संशोधन करने की जो प्रारंभिक तिथि वो भी यही है पंद्रह मार्च से, और ये जो है इसकी लास्ट डेट तीन अप्रैल दी हुई है। और परीक्षा दिनांक व दिन, तो एग्जामिनेशन जो एग्ज़ाम की डेट है वो सत्रह छः दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हो जाएंगे एग्ज़ाम होने, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट है, तो ये सत्रह जो है जून से स्टार्ट हो जाएंगे। ओके, और बाकी देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, परीक्षा शुल्क जो इसकी फ़ीस जो है कितनी होगी, ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ लिखी हुई है जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी के जो होते हैं स्टूडेंट्स, और जो बाकी टू फिफ्टी रुपीज़ आपको ये रिजर्व रिजर्वेशन के हिसाब से हो जाएगा। ओके, तो आप इसको देख लेना। और इसमें देखिए ऑनलाइन परीक्षा पद्धति समय सारणी, जो ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम होगा जो सत्रह जून से स्टार्ट होंगे, तो वो फर्स्ट और सेकंड दो शिफ्ट में होंगे। ओके, तो उसके टाइमिंग्स लिखे हुए हैं यहाँ पर। ओके, और जो इसमें आपको पता ही है एमपी में हंड्रेड क्वेश्चंस आते हैं, सेवेंटी फाइव तो जो होते हैं फार्मेसी के होते हैं और ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस जनरल होते हैं। ओके, और ये देखिए टू आवर्स का आपका टाइमिंग होगा इसमें। ओके, बाकी इसके जो भी इसमें लिखे हुए हैं आप इसको अच्छे से जो है रीड करना, उसके बाद आपने इसका फॉर्म फिलअप कर देना है। ओके, और बाकी इसमें हम देख लेते हैं, इसमें सारा बताया हुआ है कि आपको कौन से पेज पे क्या क्या मिलेगा, ठीक है, इसमें सारा ये बताया हुआ है। ओके, तो अभी हम देख लेते हैं कैसे क्या कितनी पोस्ट है और कैटेगरी सीधी भर्ती के रिक्त पदों का विवरण।
भर्ती एवं बैकलॉग वाइज
तो इसमें ये देखिए दिया हुआ है टोटल जो है ये वैकेंसी जो है ये है four seven nine two total vacancy है, जिसमें फार्मासिस्ट की हम लोग देखते हैं। तो देखिए फार्मासिस्ट ग्रेड टू औषधि संयोजक, तो ये देखिए पद कोड, ये पोस्ट कोड दिए हुए हैं। ये सीधी भर्ती 301 पोस्ट पद है इसके, और सीधी भर्ती बैकलॉग 253 टोटल मिला के हो गए 554 आपकी जो है फार्मासिस्ट की पोस्ट है। ओके, तो इसमें जो है यहाँ पर ये दिया हुआ है अलग अलग विभाग में, जैसे इंदौर में जैसे अलग अलग में बताया हुआ है किसमें कितनी पोस्ट है।
जो है विभागवार
ओके, तो देखिए हम देखते हैं इसमें जो है देखिए फार्मासिस्ट का देखिए यहाँ पर जो है टोटल जो है ये फोर्टी है पोस्ट है इसमें देखिए, और ये सैलरी लेवल सिक्स की इसमें दिया हुआ है वेतन। और जो इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखिए, देखिए मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल अथवा इस प्रयोजन हेतु मान्यता प्राप्त अन्य मंडल से उन विषयों के साथ हायर सेकेंडरी टेन प्लस टू परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए जो फार्मेसी की डिग्री डिप्लोमा पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए अनिवार्य हो। ओके, मान्यता प्राप्त संस्था से फार्मेसी में उपाधि या डिप्लोमा व मध्य प्रदेश फार्मेसी परिषद में रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट। आपने बी फार्मा किया है या फिर आपने डिप्लोमा किया है और साथ में आप एलिजिबल हैं, प्लस आपका जो मध्य प्रदेश फार्मेसी जो काउंसिल है वहाँ से आपको रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना चाहिए, आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होना चाहिए, आप रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना चाहिए। तो देखिए जो भी स्टूडेंट्स अदर स्टेट के हैं वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है, क्योंकि इसमें एमपी का रजिस्ट्रेशन मांगा हुआ है। मध्य प्रदेश फार्मेसी काउंसिल से रजिस्टर्ड जो स्टूडेंट्स है वही ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ओके, तो अभी जो बच्चे हैं अलग स्टेट के वो ये कहेंगे मैम हम एलिजिबल हैं क्या, तो देखिए इसमें साफ साफ लिखा हुआ है एमपी से रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट ही इसके लिए एलिजिबल है। ओके, तो ये हो गया। अभी हम देख लेते हैं क्योंकि जो इसका रिटन टेस्ट होगा, ठीक है, उसमें कैसे इसमें जो है अभी हम देखते हैं फार्मासिस्ट का फार्मासिस्ट का देखिए इसमें दिया हुआ है सिलेबस फार्मासिस्ट ग्रुप टू के लिए आपका जो सिलेबस है, और मैंने एग्जाम का आपको बता दिया हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, जिसमें सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस फार्मेसी के, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस आपके जनरल होते हैं।
तो जो सिलेबस
तो आपका जो सिलेबस है वो देखिए इसमें सारा का सारा डिप्लोमा का सिलेबस दिया हुआ होगा। देखिए एक बार ही फार्मास्यूटिक्स दिया है सारे, देखिए introduction to different dosage form, their classification with examples, their relative applications, familiarization with new drug delivery system, introduction to pharmacopoeia with special reference to Indian pharmacopoeia, size reduction, size separation, metrology system of weight. देखिए ये सारे के सारे टॉपिक जो है मैंने देखिए 5000 MCQs की सीरीज स्टार्ट करी हुई है, तो उसके जो फर्स्ट 1000 क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे फार्मास्यूटिक्स जो है, फार्मास्यूटिक्स के टॉपिक वाइज MCQs आपको प्रोवाइड किया करे हुए हैं। ओके, देखिए वैसे इसका जो सिलेबस है उसके लिए अलग से मैं वीडियो लेके आऊँगी कि आपको कैसे क्या प्रिपेयर करना है। ओके, तो इसमें हम एक बार ब्रीफ देख लेते हैं। तो फार्मास्यूटिक्स हो गया, उसके लिए मैं बता दिया। बाकी फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री है, pharmacognosy है, biochemistry and clinical pathology, human anatomy and physiology है, health education and community pharmacy है। ओके, साथ में dispensing pharmacy, pharmaceutical chemistry second, pharmacology and toxicology and pharmaceutical jurisprudence, ये सारा आपका सिलेबस है। ओके, तो इसके लिए हम एक सेपरेट वीडियो भी लेके आऊँगे आप लोगों के लिए। ओके, तो देखिए आपके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये, और आप इसके लिए बहुत ही अच्छे से जैसे ही अभी आपको पता लग गया वैकेंसी का तो आप प्रिपरेशन तो है अपनी वैसे कर ही दीजिए स्टार्ट। ओके, और बाकी जैसे ही ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होते हैं आपने अपना फॉर्म फिलअप कर देना, उसके बाद इसके अच्छे से प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी है। देखिए काफ़ी अच्छा खासा अभी हमारे पास टाइम है, क्योंकि हमें पता है जैसे कई बार ऐसे होता है देखिए वैकेंसी तो निकलती है लेकिन एग्ज़ाम का पता ही नहीं होता, लेकिन अभी हमें पता है कि हमारा एग्ज़ाम कब होगा, हमारे पास एग्ज़ाम की डेट है, तो उसके अकॉर्डिंग हम अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हैं कि इतने टाइम में हमें ये सिलेबस कंप्लीट करना है। ओके, तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप इसके लिए काफ़ी अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए और मैं भी बहुत सारे आपके लिए डिफरेंट डिफरेंट MCQs लेके आऊँगी। और देखिए मैंने एक सीरीज़ स्टार्ट करी है फार्मासिस्ट एग्जाम प्रिपरेशन के नाम से सीरीज़ स्टार्ट कर रखी है। इसमें जो है फिफ्टी प्लस मैंने वीडियो इसमें अपलोड कर दिए हैं। इसमें डिफरेंट डिफरेंट फार्मासिस्ट एग्जाम के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हम डिस्कस करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और एमपी के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है 2020 वाले दो पेपर हैं और एक 2022 वाला पेपर भी है, ये मैंने अभी अपलोड नहीं करा है, इसके क्वेश्चंस भी अभी अपलोड कर दूंगी चैनल पर। ओके, तो देखिए इस वीडियो में आपको यही इन्फॉर्मेशन देनी थी, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर नए हैं तो मेरे आपको से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.